हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो जैसा कि आपको पता ही होगा कि बस कुछ ही मिनटों में Chandryaan 3 लॉन्च होने वाला है और अगर हमारा ये मिशन सक्सेसफुल रहा तो इंडिया फोर्थ ऐसा देश होगा जिसने ये मिशन सक्सेसफुली करके दिखाया होगा, क्योंकि इससे पहले यूएसए, रशिया और चाइना ने मून पे सॉफ्ट लैंडिंग की हुई है और इस मिशन के सक्सेस के साथ ही फोर्थ देश इंडिया हो जाएगा जिसने मून पे सॉफ्ट लैंडिंग की होगी, जो कि हम सभी इंडियंस के लिए काफ़ी गर्व की बात होगी, क्योंकि अभी हमारे लास्ट Chandryaan 2 के मिशन से बस सक्सेस के इतना सा दूर रह गए थे हम लोग, जहां पर पूरा मिशन सक्सेसफुल होने ही वाला था, लेकिन बस 500 मीटर पहले कुछ सॉफ्टवेयर फेलियर की वजह से कनेक्शन टूट गया और Chandryaan 2 का लैंडर सही से लैंड नहीं हो पाया, क्रैश हो गया। हालांकि अब Chandryaan 3 लॉन्च होने के लिए पूरी तरह से तैयार है। आज है 14 जुलाई 2023 और दोपहर के दो बज के पैंतीस मिनट पर ये लॉन्च किया जाएगा। तो उससे पहले आइए फटाफट आपको बता देता हूँ Chandryaan 3 से जुड़ी वो बातें जो आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं कि Chandryaan 3 का मेन फोकस क्या है। Chandryaan 3 का सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव है that it is looking for the soft landing on the moon, क्योंकि ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पहलू रहने वाला है, क्योंकि इसी के चलते Chandryaan 2 सक्सेस नहीं हो पाया था, सॉफ्ट लैंडिंग नहीं कर पाया था। अब ये सॉफ्ट लैंडिंग क्या होती है, तो इसको आसान भाषा में ISRO के ही एक साइंटिस्ट अमिताभ घोष जी ने एक इंटरव्यू में ऐसा समझाया कि मान लीजिए कि एक एयरक्राफ्ट है जो अपनी स्पीड से 10 गुना ज़्यादा तेज़ी से उड़ रहा है और उसे धरती पर बस लैंडिंग करनी है और बस कुछ मिनटों के अंदर, तो इतनी तेज़ रफ्तार में अगर वो एयरक्राफ्ट धरती पर अच्छे से सक्सेसफुली लैंड हो जाता है तो उससे ही सॉफ्ट लैंडिंग कहा जाएगा। ठीक यही बात लागू होती है स्पेस के लिए भी। अगर हमारा Chandryaan 3 इतनी हाई स्पीड में जाने के बावजूद मून के सरफेस पे पहुंचने से पहले अपनी स्पीड कम कर पाता है और एक सॉफ्ट लैंडिंग यानी एक सक्सेसफुल लैंडिंग कर पाता है, जिससे उसके रोवर को कोई भी नुकसान ना पहुंचे और वो अच्छे से वहां के सैंपल्स ले सके, वहां पर research कर सके, तो फिर उसी को सॉफ्ट लैंडिंग कहा जाएगा। Chandryaan 3 का मेन फोकस यही है, पहले लैंडर सॉफ्ट लैंडिंग करेगा, उसके बाद उसमें से रोवर निकलेगा जो कि पूरे एक लूनार डे के लिए वहां पर research करेगा। पूरा एक लूनार डे का मतलब होता है धरती के 14 दिन। तो आइए आपको क्विकली बताता हूँ कि Chandryaan 1, Chandryaan 2 और Chandryaan 3 क्या क्या है, इनमें क्या डिफरेंस था। तो दोस्तों Chandryaan 1 जो था वो 22 अक्टूबर 2008 में लॉन्च किया गया था और उसका मेन फोकस था चंद्रमा के चक्कर लगाना। उसे चंद्रमा पे लैंडिंग नहीं करनी थी, उसका मेन फोकस था कि चंद्रमा पर चक्कर लगाता रहे ताकि हमें चंद्रमा की पूरी एक थ्री डी मैपिंग मिल सके। क्योंकि आपको बता दूं कि धरती पे चंद्रमा का सिर्फ एक पार्ट दिखाई देता है, 41% हिस्सा चंद्रमा का हमेशा धरती के अपोजिट साइड ही रहता है और वहाँ पर कई अरबों खरबों साल से, या ये कह लीजिए कि हमेशा से ही वहाँ पर अभी तक सनलाइट नहीं पहुँच पाई है। तो वो जगह बिल्कुल ही अनएक्सप्लोर्ड है और साइंटिस्ट ऐसा मानते हैं कि उसके अंदर बहुत सारे छुपे हुए राज हो सकते हैं। चंद्रमा के उस पार्ट में हमें कई सारे ऐसे हिडन मिनरल्स हो सकता है, वहाँ पे वाटर या कुछ भी मिल सकता है। तो मेन फोकस हमारा यही है कि हम चंद्रमा के उस पार्ट को एक्सप्लोर कर सकें। तो Chandryaan 1 का ऑब्जेक्टिव यही था कि वो पूरे चंद्रमा की थ्री डी मैपिंग कर सके ताकि हमें चंद्रमा का एक एटलस मिल सके, जो कि Chandryaan 1 ने काफ़ी सक्सेसफुली किया भी था।
उसने चंद्रमा के 3400 चक्कर लगाए थे और करीब 312 दिन तक वो ऑपरेटिव रहा था। और फिर फाइनली 29 अगस्त 2009 में Chandryaan 1 से हमारा कनेक्शन कट जाता है और वो कहीं गुम हो जाता है। लेकिन तब तक Chandryaan 1 हमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशंस दे चुका था, जिससे हमें पता चल लगा कि चंद्रमा को भी एक्सप्लोर किया जा सकता है। तो आइए अब जानते हैं Chandryaan 2 के बारे में। Chandryaan 2 जुलाई 2019 में लॉन्च किया गया था और उसके बेसिकली तीन पार्ट्स थे, ऑर्बिटर, रोवर और लैंडर। ऑर्बिटर वो था जो चंद्रमा पर लैंड नहीं करेगा, सिर्फ उसके चक्कर लगाएगा। लैंडर वो था जो चंद्रमा पर लैंडिंग करेगा और फिर उसमें से एक रोवर बाहर निकलेगा जो चंद्रमा से सैंपल्स कलेक्ट करेगा, चंद्रमा पर रिसर्च करेगा कि उसकी ज़मीन कैसी है, वहाँ पे हमें किस तरह के एलिमेंट्स मिल सकते हैं, कैसे केमिकल्स मिल सकते हैं और बहुत सारी ऐसी रहस्यमयी चीज़ें। अब हुआ क्या कि Chandryaan 2 ने अपना मिशन लगभग लगभग सक्सेसफुली कंप्लीट कर ही लिया था, लेकिन किसी सॉफ्टवेयर फेलियर की वजह से लैंडिंग से सिर्फ 500 मीटर पहले ही हमारा Chandryaan 2 से कनेक्शन टूट जाता है और Chandryaan 2 सक्सेसफुली लैंड नहीं हो पाता है। लैंडिंग के टाइम उसकी स्पीड जितनी कम होनी चाहिए उतनी कम नहीं हो पाती है और वो अपने स्पेसिफिक लैंडिंग की जगह से 700 मीटर आगे जाकर के क्रैश हो जाता है। जिसके बाद हम सभी ने देखा था कि ISRO के साइंटिस्ट कितने दुखी हुए थे। हालांकि हमने अपने पास से सीखा और आइए अब जानते हैं कि Chandryaan 3 Chandryaan 2 से कैसे अलग है और उसमें क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो Chandryaan 3 जो है वो Chandryaan 2 का ही एक अपडेटेड वर्जन है। Chandryaan 3 के सॉफ्टवेयर्स को अपडेट किया गया है, उसे और मजबूत बनाया गया है ताकि वो परफेक्ट लैंडिंग कर सके। Chandryaan 3 की लैंडिंग की जगह सेम वही जगह रखी गई है जो Chandryaan 2 के लिए चुनी गई थी, क्योंकि वो है चंद्रमा का बिल्कुल अनएक्सप्लोर्ड पार्ट। और अगर वहाँ इंडिया सक्सेसफुली सॉफ्ट लैंडिंग कर लेता है तो ये हमारे लिए काफ़ी गर्व की बात होगी, क्योंकि अभी तक किसी भी देश ने चंद्रमा के उस पार्ट पे लैंडिंग नहीं की है। तो ये जगह होने वाली है चंद्रमा का साउथ पोल 70 डिग्री एल्टीट्यूड पे। अब इसमें लोग सोचते हैं कि इन सब मिशन से हमारा क्या फ़ायदा है, इससे हमें क्या मिलेगा। तो दोस्तों इससे हमारा फ़ायदा है, हालांकि ऐसे मिशन से हमें डायरेक्टली कुछ नहीं मिल जाएगा, लेकिन जब भी हमारा देश ऐसे कुछ मिशन सक्सेसफुली कंप्लीट करता है तो इससे हमें और भी मिशंस मिलेंगे। इसी के साथ साथ और देश हमारे देश में इन्वेस्ट करना चाहेंगे, ISRO से अपने मिशंस करवाना चाहेंगे और ये एक देश के लिए काफ़ी बड़ा इनकम का स्रोत बनता है। इसी के साथ साथ हम जितने टेक्नोलॉजी में एडवांस होते जाएंगे उतना ही हमारा देश प्रोग्रेस करेगा और हम दूसरे देशों से एडवांस रह पाएंगे और हमारी सिक्योरिटी सिस्टम भी मजबूत बना रहेगा, क्योंकि वो सैटेलाइट्स ही होती हैं जो सारी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन और डेटा ला करके हमको देती हैं, जिसके आधार पर साइंटिस्ट फ्यूचर की फोरकास्टिंग करते हैं, आने वाले खतरों को भांपते हैं, ह्यूमैनिटी के लिए एक पॉजिटिव कदम उठा पाते हैं। अगर हम मून का ये मिशन सक्सेसफुली कर पाएंगे तो इससे भले ही हमें डायरेक्ट कुछ प्रॉफिट ना मिले, लेकिन इन फ्यूचर हमारी फ्यूचर जनरेशन के लिए और रिसर्चेस करना और ज़्यादा स्पेस के राज खुलते जाएंगे, हमें और ज़्यादा मालूम होगा कि हम कहाँ रह रहे हैं, हमारे आसपास क्या है और हम कहाँ से आए हैं। दोस्तों, हम जीवन की दौड़ भाग में ये भूल जाते हैं कि हम सिर्फ एक छोटे से गोले पर छोटे से जीव हैं। अभी बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशंस हैं जो कि हमें नहीं मालूम। जैसा कि इंसान ने मात्र कुछ ही सालों में पूरे धरती का रंग रूप बदल कर रख दिया है, कुछ पॉजिटिव वेज में, कुछ नेगेटिव वेज में भी, लेकिन हम ये पता लगाने में सक्षम रहे हैं कि हमारा इतिहास कैसा था, पहले धरती कैसी हुआ करती थी, धरती कैसी बनी होगी। इसी के साथ हम रिसर्च जितनी ज़्यादा करते चले जाएंगे उत-, उतने ही ज़्यादा चांसेस रहेंगे कि हम ऐसे राज से पर्दा उठा पाएंगे। अगर हम ये सारे मिशन सक्सेसफुली कर रहे हैं तो इसका परिणाम भले ही हमें डायरेक्टली अभी नहीं मिलेगा, लेकिन हमारी आने वाली जो जनरेशन होगी उसके लिए हम एक काफ़ी बड़ा रिसर्च का तोहफा छोड़ करके जाएंगे, क्योंकि उन्हें फिर ये सारी चीज़ें नहीं खोजनी पड़ेंगी, वो इसके आगे स्टेप ले सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। मैंने बड़े ही क्विक और शॉर्ट तरीके में इसको समझाने की कोशिश की है कि Chandryaan का ऑब्जेक्टिव क्या है, इससे हमें कैसे फ़ायदा होगा, हमारे देश को कैसे फ़ायदा होगा। और अगर आपके कोई भी विचार हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।